हाई अब्रिवान आपका हमारे चनले पर स्वागत है मेरे नाम है कास तो आज का वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो इस वीडियो को लास्ट टक जरू देखिए इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या प्लेस्टर को डार्क मोड में कैसे इनेबल कर सकते है और हमारे चनले पर आप पहरी बार भीजिट किया है तो हमारे चनले को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस कर लिजे चलिए आज कर वीडियो शुरू करते हैं और हमें इस्टाग्राम पर अभी तक आपने पॉलो नहीं किया है तो यूजर नेम है टेक भी तक आज 23 या काफी सारे अप्लीकेशन और जाते हैं जीसमें आप देख सकते हैं तो डार्क मोड को इनेबल करने के लिए आपको यहां पर थरी्लाइश है तो इस पर आपको क्लिक करना होगा three lines पर click करने के बाद कुछ इस तरह interface आपको देखने को मिलेगा तो आपको चले जाना है settings पर settings पर click करने के बाद और भी काफी सारे आपके options मिल जाते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं theme का एक option है तो simply आप इस पर click कर देजिए तो themes पर click कर देज़ेगा तो आपके सामें तीन option मिल जाते हैं पहला है light दूसरा है dark और तिसरा है set by battery saver अगर आप light पर click करेंगे तो जैसे आप भी use कर रहे हैं तो same उसी तरह use करेंगे अगर dark पर click कर देज़ेगा तो पुरा black हो जाएगा आपको state battery saver पर click कर देज़ेगा तो थोड़ा पीला टाइप का आपको देखने को मिलेगा white और पीला मिक्सिंग टाइप कराएगा जिसा आपका battery बचेगा तो simply अगर आप dark mode में इस्तिमार करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि play store totally black हो जाए तो इसके लिए आपको second number option है dark तो इ इस तरह आप अपने play store को dark mode में enable कर सकते हैं I hope आपको वीडियो पस्तांद आए होगा तो वीडियो को like कर देजिए और साथ ही अपने friends में share कर देजिए ताकि वह भी जान पाए और वह भी play store को dark mode में enable कर सकें अगर किसी तरह साब का सवाल है तो हमें comment box में पूछ सकते हैं चलिए आज के वीडियो में तना ही मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक bye bye